आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे नए टिप्स जिन्हें फॉलो करने से आपका समय बचेगा, धन बचेगा, साथ ही आपको बहुत सारी प्रॉब्लम से इजीली छुटकारा मिल जाएगा। तो फिर देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं। ये मेरी टिप है छोलों के बारे में। अक्सर शिकायत होती है कि जब हम घर में छोले बनाते हैं तो छोलों का वो कलर नहीं आ पाता जो हलवाई वाले छोलों का आता है, जो छोले हम ढाबा पर खाते हैं, होटल में खाते हैं, रेस्टोरेंट में खाते हैं, तो ऐसा कलर नहीं आता। तो इसके लिए आपको एक टिप बता रही हूँ। देखिए, जब भी आपके घर में अनार आए ना तो इनके छिलके फेंकने नहीं हैं। सबसे पहले अच्छे से अनार को धोना, इसके दाने निकाल लेना और उसके बाद जो अंदर येलो येलो सा मोटा सा हिस्सा रहता है ना जिसमें दाने रहते हैं, वो सब चीज़ें अंदर से आप हटा देना। और अब आपको ये छिलके लेने हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, जो छोले आपने भिगो के रखे हैं उन्हें पानी से निकाल कर कुकर में डाल देना और जो अनार के छिलके हैं साथ में वो भी आप डाल देना। यहाँ मेरे पास फ्रेश अनार के छिलके हैं तो ये मैंने डाल दिए हैं। और अंदर से देखिए ज़्यादा येलो येलो पार्ट जो होता है ना, उभरा हुआ सा, वो नहीं है इसमें, वो मैंने निकाल दिया है। अगर आपके पास फ्रेश छिलके ना हो ना तो जब भी आपके घर अनार आए तो छिलकों को सुखा कर आप रख सकते हैं, फिर उनका इसी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें पानी डाल दिया है, नमक डाल दिया है, मिक्स कर दिया है और बस अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और छोलों को उबालने के लिए हम गैस के ऊपर रख देंगे। तो छोले उबालने के लिए आप जितनी भी सीटी लगाते हैं, पाँच छः सात, वो आपको लगा लेनी है और छोलों को उबाल लेना है। छोले उबालने के बाद अब ये मैं आपको इन्हें दिखा रही हूँ और ये देखिए छोलों का कलर कितना शानदार आया है, एकदम काले काले छोले तैयार हुए हैं। अब ये जो अनार के छिलके हैं इन्हें आप फेंक दीजिए। इस तरह अनार के छिलके डालने से छोलों का टेस्ट भी बढ़ता है और इनका कलर बढ़िया आता है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, इसमें चाय की पत्ती का पानी डालते हैं। छोले बनाते समय चाय की पत्ती का पानी डालते हैं, जिससे ग्रेवी का कलर तो आ जाता है लेकिन छोलों का कलर इस तरह नहीं आता है। लेकिन अनार के छिलके डालने से देखिए छोले भी काले काले से हो जाते हैं, जो दिखने में फिर बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब भी छोले बनाएं तो मेरी इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। अनार के छिलकों का और भी क्या-क्या इस्तेमाल किया जा सकता है ये जानना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब ये मेरे दूसरे टिप है नींबू के बारे में। कभी-कभी हम बाज़ार से ज़्यादा मात्रा में नींबू खरीद लाते हैं और होता क्या है कि हम इन्हें ऐसे ही फ्रिज में रख देते हैं, जिसकी वजह से नींबू की स्किन ऊपर से ख़राब सी हो जाती है, ये हार्ड हो जाते हैं, बेकार हो जाते हैं। तो आप अगर ज़्यादा मात्रा में नींबू ले आए हैं तो इन्हें लंबे समय तक स्टोर करने के लिए आपको एक बहुत अच्छा टिप बता रही हूँ। आपको करना क्या है, सबसे पहले नींबू को बहुत अच्छे से धोना है, उसके बाद एक कॉटन के कपड़े पर इन्हें डाल दें और अच्छे से इन्हें पोंछ लें।
और 10-15 मिनट के लिए इन्हें हवा में ऐसे ही छोड़ दें, मतलब इनके ऊपर बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। उसके बाद आपको छोटे-छोटे टुकड़े लेने हैं न्यूज़पेपर के और उसके बाद आपको न्यूज़पेपर के टुकड़े में नींबू को रैप करना है। देखिए, हर एक नींबू को अलग न्यूज़पेपर के टुकड़े में ऐसे रैप करेंगे। न्यूज़पेपर की जगह आप टिश्यू पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो सभी नींबू को हमने इस तरीके से न्यूज़पेपर के टुकड़ों में रैप कर लिया है। और अब आप लें कोई भी एयर टाइट कंटेनर और इसमें आपको ये नींबू जो है इस तरीके से रख देने हैं। सभी नींबू को रखने के बाद अब आप डब्बे का ढक्कन बंद करें और इसे फ्रिज के अंदर रख दें। अब ये नींबू 25 से 30 दिन भी ख़राब नहीं होंगे, बहुत बढ़िया एकदम फ्रेश बने रहेंगे। तो इस टिप को आप ज़रूर फॉलो करें। अब यहाँ पर जो मेरी टिप है वो है इस तरीके के पैकेट वाले मसालों के बारे में। इस तरह के पैकेट वाले मसाले हम सभी ज़्यादातर ख़रीद कर लाते हैं। देखिए होता क्या है, जब हम इस पैकेट को खोल लेते हैं और इस पैकेट में ही मसालों को रहने देते हैं तो जब हम इन्हें बाहर ऐसे ही रखते हैं तो ये मसाले सील जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, कभी-कभी इनमें कीड़े भी हो जाते हैं। और जब हम इन्हें फ्रिज में रख देते हैं तो होता क्या है, इनकी जो फ्रेशनेस होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो इन सभी प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको करना क्या होता है कि जब भी आप ये मसाले पैकेट लेके आएँ तो इन्हें खोल कर किसी डब्बे में ज़रूर भर लें, एयर टाइट कंटेनर में इन्हें स्टोर करें। लेकिन उसमें भी एक प्रॉब्लम होती है, जब हम इन्हें किसी डब्बे में भर लेते हैं मसालों को तो अक्सर इनकी जो एक्सपायरी डेट है वो हम भूल जाते हैं, याद नहीं होती है, क्योंकि इनकी जो एक्सपायरी डेट होती है वो इन्हीं के ऊपर लिखी होती है और जब हम मसाले को किसी डब्बे में भर लेंगे तो वो एक्सपायरी डेट हम भूल जाते हैं, हमें याद नहीं रहती। देखिए यहाँ पर ये जो चना मसाला था मैंने इसमें भर लिया है। अब आपको करना क्या है ताकि से आप इसकी एक्सपायरी डेट ना भूलें और आपको याद भी रहे कि ये चना मसाला है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसकी जो एक्सपायरी डेट लिख रही है वो और जहाँ पर ये चना मसाला लिख रहा है ये, आप दोनों ही चीज़ों को इस तरीके से इस पैकेट पर से कट कर लीजिए। तो देखिए मैंने ये दोनों ही चीज़ें कट कर ली हैं, इस पर लिखा है चना मसाला और इस पर इसकी एक्सपायरी डेट लिखी है। अब आप इसे कंटेनर के ऊपर लगाकर इसके ऊपर सेलो टेप लगा दें। इससे क्या होगा, आपको पता लग जाएगा कि इसमें चना मसाला है और दूसरा इसकी एक्सपायरी डेट भी आपको पता लगती रहेगी। आपको मेरे सभी टिप में से कौन सा टिप ज़्यादा पसंद आ रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब ये जो मेरी टिप है ये है अरहर दाल के बारे में। अरहर दाल अक्सर हम सभी के घर में बनाई जाती है, लेकिन इसे बहुत ही टेस्टी बनाने के लिए आपको एक छोटा सा टिप बता रही हूँ, ज़रूर फॉलो कीजिएगा। देखिए जब भी आप अरहर दाल बना रहे हैं ना, तो जैसे कि आपने एक कप अरहर दाल ली है तो उसमें आप लगभग टू टेबल स्पून के करीब मूंग दाल ऐड कर दीजिए और फिर देखिए आपकी अरहर दाल का टेस्ट कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जब भी अरहर दाल बनाएं तो इस तरीके से आप रेशियो रखें मूंग दाल और अरहर दाल का और फिर इसे बनाएं, दाल बहुत ही टेस्टी बनेगी। टिप्स पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।